Hello दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग आज जो hostel warden ITI का एग्ज़ाम हुआ उसमें जो कंप्यूटर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो देखने वाले हैं, ठीक है, उसका आंसर। तो पहला इसमें क्वेश्चन था, ए एल यू का पूरा नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा option B, arithmetic logic unit. अगला क्वेश्चन था इसमें, कंप्यूटर के पिता खाली स्थान को कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज। अगला है इसमें, एक किलो बाइट बराबर कितना होता है? तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है एक हज़ार चौबीस बाइट्स, ठीक है, बीट्स नहीं बाइट्स, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें, इंटरनेट उपयोगकर्ताओं को दुनिया भर से संदेश भेजने और प्राप्त करने में मदद करता है, तो इसमें कौन मदद करता है वो बताना है। तो ईमेल, इसका ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। ईमेल जो है इंटरनेट उपयोगकर्ताओं को दुनिया भर से संदेश भेजने और प्राप्त करने में मदद करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इसमें, निम्न में से क्या इनपुट डिवाइस नहीं है? तो माउस इनपुट डिवाइस है, ठीक है, कैमरा इनपुट डिवाइस है, ठीक है, कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइस है, तो ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा आंसर, प्रिंटर जो है इनपुट डिवाइस नहीं है, ये एक आउटपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन है इसमें, निम्न में से क्या कंप्यूटर के ऑपरेशनों को नियंत्रण करने के लिए बनाया गया है? Option A system software, B application software, C utility software, D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कंप्यूटर के ऑपरेशनों को नियंत्रित करने के लिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को बनाया जाता है, तो ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑप्शन ए विंडोज, ये तो ऑपरेटिंग सिस्टम है, डॉस भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, गूगल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है इसमें, खाली स्थान मास्टर बूट रिकॉर्ड को संक्रमित करता है और इस वायरस को हटाना कठिन और दुष्कर कार्य होता है। तो क्या बोल रहा है, मास्टर बूट रिकॉर्ड को, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option C, boot sector virus जो है मास्टर बूट रिकॉर्ड को संक्रमित करता है और इस वायरस को हटाना कठिन और दुष्कर कार्य होता है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें, इनमें से कौन कंप्यूटर की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए स्पीड, ये तो है इसका विशेषता, स्टोरेज भी है, ऑटोमेशन भी है। डी I Q, इसका जो बुद्धि लब्धि जो है ऑप्शन डी, ये उसका विशेषता नहीं है, ठीक है, I Q, option D इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें, निम्न में से क्या सीपीयू का भाग नहीं है? ऑप्शन ए मेमोरी, ये तो है उसका भाग। ऑप्शन बी कंट्रोल यूनिट, ये भी उसका भाग है। Option C arithmetic logic unit A L U, ये भी उसका भाग है। ऑप्शन डी इनपुट यूनिट, ये आंसर हो जाएगा, ये उसका भाग नहीं है, ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, यूजर की सहायता के लिए किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए बनाया गया सॉफ्टवेयर को कहा जाता है। तो किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए बनाए गए जो सॉफ्टवेयर रहते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो आंसर इसका ऑप्शन ए, ठीक है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें कंप्यूटर का भौतिक भाग कहलाता है। तो उसका जो भौतिक फिजिकल जो पार्ट रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? हार्डवेयर। तो ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? आंसर, हार्डवेयर कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इसमें एप्लीकेशन के आधार पर निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का प्रकार नहीं है? तो option B analogue, option C digital, option D hybrid. ये तीनों जो है एप्लीकेशन के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार हैं। तो रिमोट जो है इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि कंप्यूटर का प्रकार नहीं है बोला है, ठीक है, तो रिमोट जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें खाली स्थान प्रो, कंप्यूटर प्रोग्राम है जो चाही गई जानकारी को सर्वर में संग्रहित जानकारी में से ढूंढता है। तो सर्वर में संग्रहित जानकारी में से जो ढूंढता है वो कंप्यूटर प्रोग्राम क्या कहलाता है? Search engine. तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? आंसर। अगला क्वेश्चन है इसमें कोडित निर्देशों की सूची को कहा जाता है। तो कोडित निर्देशों की सूची को कहा जाता है कंप्यूटर प्रोग्राम। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें किस तरह का प्रोग्राम रो एवं कॉलम से संबंधित नंबर को कैलकुलेट करता है? तो रो एवं कॉलम से संबंधित नंबर को कैलकुलेट जो स्प्रेडशीट प्रोग्राम रहता है वो करता है। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा? आंसर होगा। अगला है इसमें कंप्यूटर किस प्रकार की भाषा को समझता है? तो कंप्यूटर जो है वो सामान्य मशीनी भाषा को समझता है। तो ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। अगला है इसमें प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर खाली स्थान तकनीक का उपयोग संसाधन के लिए करता था। तो प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे वो वैक्यूम ट्यूब तकनीक का उपयोग संसाधन के लिए करता था, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है इसी में कंप्यूटर से जानकारी को कागज पर चित्रात्मक रूप में अनुवाद करने के लिए किस आउटपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है? प्लॉटर का। तो ऑप्शन डी इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इसमें सीडी का पूरा नाम क्या है? तो सीडी का जो फुल फॉर्म रहता है वो क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.